Hello everyone, IndianMoney.com के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब का जन्मदिन है, तो सबसे पहले हम सब की तरफ से मोदी जी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में। सुकन्या समृद्धि योजना, ये योजना क्या है? तो ये योजना बेसिकली हमारे देश के गर्ल चाइल्ड के लिए डिज़ाइंड स्कीम है, बच्चियों के लिए, लड़कियों के लिए। और हमारी सरकार ने इस स्कीम को ये मद्देनज़र रखते हुए बनाया है कि लड़कों और लड़कियों को एक जैसे अधिकार, इक्वल राइट्स मिले हर बात में, हर चीज़ों में, घर के प्रॉपर्टी, एसेट्स और जहाँ तक के रुपए पैसे की बात है, पेरेंट्स के सेविंग्स की बात है, तो हर जगह उनको इक्वल राइट्स मिले। इस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए, इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए स्पेशली इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। तो इस स्कीम की आ, क्या खास बातें हैं और इसको कैसे आप शुरू कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको थोड़ी जानकारी देती हूँ। तो सबसे पहले ये जो स्कीम है ये बच्ची के जन्म होने के बाद से, उन उसके जन्म के बाद से उसके 10 साल की उम्र तक कभी भी इस स्कीम को आप शुरू कर सकते हैं। From birth till the age of 10 years, birth से लेके 10 इयर्स के बीच में इस स्कीम को कभी भी शुरू किया जा सकता है। सेकेंड पॉइंट, इस स्कीम को शुरू करने के लिए ढाई सौ रुपये, टू फिफ्टी रुपीज़ से आप इस स्कीम को शुरू कर सकते हैं और एक साल में, पूरे एक साल में डेढ़ लाख तक का डिपॉजिट, डेढ़ लाख तक की जो डेढ़ लाख तक का जो अमाउंट है वो आप जमा कर सकते हैं इस स्कीम के अंतर्गत। ये हो गया इसका दूसरा फीचर। थर्ड इंपॉर्टेंट फीचर ये है कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आगे आए इस स्कीम को एनकरेज करने के लिए, इसको आगे बढ़ाने के लिए और इस स्कीम को अडॉप्ट करने के लिए, इसलिए हमारी सरकार ने जो नॉर्मल डिपॉजिट्स होते हैं, नॉर्मल जो स्कीम्स होते हैं, उससे इस डिपॉजिट में ज़्यादा इंटरेस्ट रखा है। तो पेरेंट्स को जो है, जो भी इस स्कीम में एनरोल कराएंगे अपनी बेटियों के लिए, बच्चियों के लिए, उनको जो है नॉर्मल डिपॉजिट्स से इस स्कीम में ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। और दूसरी चीज़ इसी में ये भी है कि इंटरेस्ट के साथ साथ इनकम टैक्स बेनिफिट भी इसमें मिलेगा। तो इससे और ज़्यादा लोग, हम ये चाहते हैं, हमारी सरकार ये चाहती है कि और ज़्यादा लोग आगे आए और इस स्कीम में एनरोल करें, ताकि हम अपनी बेटियों की, हमारी हमारी देश की बेटियों का जो फ्यूचर है उसको सिक्योर कर पाए।
नेक्स्ट फीचर इसका ये है कि ये जो स्कीम है ये 21 साल के लिए 21 इयर्स के लिए वैलिड रहेगा। इस स्कीम का जो लाइफ है वो 21 साल का स्कीम है और इस स्कीम में से अगर आपको पैसे निकालने हैं, अगर आपको विड्रॉ करना है कुछ अमाउंट स्पेशली बच्ची की पढ़ाई के लिए, हायर एजुकेशन के लिए, तो 50 परसेंट पचास प्रतिशत पैसे जो है अमाउंट में से आप निकाल सकते हैं, लेकिन बच्ची के 18 साल की उम्र तक पहुंचने के बाद। तो ये रिस्ट्रिक्शन इसलिए रखा गया है ताकि चाइल्ड मैरिज जो होता है, बाल विवाह, अडल्टहुड पहुंचने से पहले, 18 साल की उम्र पहुंचने से पहले अभी भी हमारे देश में बहुत सारी ऐसी जगहें हैं, बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जहाँ पे ये होता है, 18 साल से पहले ही बेटियों की शादी कर दी जाती है। तो इस चीज़ को हम बढ़ावा नहीं देना चाहते हैं, हमारी सरकार जो है इस चीज़ को बढ़ावा नहीं देना चाहती है, चाहती है कि ये कंट्रोल हो, बच्चियाँ पढ़े, आगे बढ़े, फ्यूचर बनाए। तो इस चीज़ को एंटरटेन नहीं करना है, इसलिए ये रिस्ट्रिक्शन रखा गया है कि 18 साल की उम्र तक आप उस डिपॉजिट में से पैसे नहीं निकाल सकते। 18 साल की उम्र के बाद आप कम से कम 50 परसेंट जो है इसमें से हायर एजुकेशन के लिए निकाल सकते हैं। तो ये थी इम्पॉर्टेंट फीचर्स इस स्कीम के बारे में। और आपको एनरोल कैसे करना है वो भी बहुत सिंपल प्रोसेस है। आप किसी भी पोस्ट ऑफिस में चले जाइए या किसी भी बैंक में चले जाइए, किसी भी कमर्शियल बैंक में, और वहाँ पर जाकर आपको सिर्फ इस योजना के बारे में बताना है, इसका नाम लेना है सुकन्या समृद्धि योजना, और वो आपको जो इसकी फॉर्मेलिटीज़ है वो करवाएंगे, जो फॉर्म वगैरह है वो भरवा देंगे। तो बेसिकली यही था स्कीम और यही था आज का डिस्कशन। अगर आपको इस योजना के बारे में और जानकारी चाहिए और जानना है और इन्फॉर्मेशन चाहिए और ये जानना है कि इसको आप कैसे शुरू कर सकते हैं, तो प्लीज़ हमारे फ्री एजुकेशनल हेल्पलाइन नंबर पर सिर्फ एक मिस्ड कॉल करें। हमारा नंबर है zero two two six one eight one six triple one. इस नंबर पर आप सिर्फ एक मिस्ड कॉल करें और हमारे वेल्थ डॉक्टर्स आपको फ़ोन करके इस योजना के बारे में पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन देंगे। और इसके अलावा भी अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो भी वो आपकी मदद करेंगे। तो अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता हो, इसमें दिया इन्फॉर्मेशन अगर आपको काम का लगता हो, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सावधान रहे, अमीर बने। Thank you.